तो ये लेक्चर नंबर फाइव है Current Electricity सीरीज़ का। तो इसमें हम लोग करंट थ्रू अ कंडक्टर वो निकालेंगे, ठीक है। वो निकालने से पहले हम लोग current density को डिफाइन कर लेते हैं। तो मैं डिफाइन कर रहा हूँ current density को। तो current density को डिनोट करते हैं हम लोग जे वेक्टर से, ठीक है। और जे वेक्टर जो है, वेक्टर है तो दो चीज़ें होनी चाहिए, इसका मैग्नीट्यूड होना चाहिए और डायरेक्शन होना चाहिए। तो इसका मैग्नीट्यूड है current divided by perpendicular area, ये हो गया इसका मैग्नीट्यूड वाला part, current divided by perpendicular area, ठीक है, ओके। और डायरेक्शन वाला पार्ट है in the direction of current. यह देखना करंट कोई वेक्टर क्वांटिटी नहीं है, ऑल्दो करंट का डायरेक्शन हम लोग बताते हैं, लेकिन करंट कोई वेक्टर क्वांटिटी नहीं है, ठीक है। इसके कारण सिंपल है, जैसे आप मान लो दो वायर में करंट थ्री एम्पेयर फ्लो हो रहा है, यहाँ पे फोर एम्पेयर फ्लो हो रहा है, तो इस वायर में हमेशा करंट आपको फाइव ही मिलेगा, सॉरी सेवन ही मिलेगा, ठीक है, भले इनके बीच में कोई भी एंगल रहे, है ना। तो इन दोनों का एडिशन जो है इनके बीच के एंगल पर डिपेंड नहीं कर रहा है, तो इसलिए वेक्टर नहीं है, सिंपल, ठीक है। करंट के पास डायरेक्शन भी है, मैग्नीट्यूड भी है, लेकिन वो वेक्टर नहीं है, क्योंकि वो vector law of addition follow नहीं कर रहा। तीन चीज़ें होती है ना वेक्टर के पास, वेक्टर होने के लिए मैग्नीट्यूड भी होना चाहिए, डायरेक्शन भी होना चाहिए, vector law of addition follow भी करना चाहिए, ठीक है, ट्रायंगल ऑफ वेक्टर एडिशन जो भी है। लेकिन current density जो है उसको फॉलो करता है, तो current density एक वेक्टर क्वांटिटी है जिसका मैग्नीट्यूड इतना है, डायरेक्शन इतना है, ठीक है। तो current density के लिए करंट कोई भी एरिया आप देख रहे हो उस एरिया के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में करंट का फ्लो होना चाहिए, ठीक है। अगर नहीं हो रहा होगा तो आपको परपेंडिकुलर लेना पड़ेगा। फॉर एग्जाम्पल मान लो यहाँ पे एक कंडक्टर है, ठीक है, आप इलेक्ट्रिक फील्ड इस तरफ लगाए हो, अगर इलेक्ट्रिक फील्ड इस तरफ लगा हो तो आपको पता होगा फ्री इलेक्ट्रॉन्स इस डायरेक्शन में ड्रिफ्ट हो रहे होंगे, ठीक है, फ्री इलेक्ट्रॉन्स इस डायरेक्शन में ड्रिफ्ट हो रहे होंगे, है ना, ओके। तो जो फ्री इलेक्ट्रॉन इस डायरेक्शन में ड्रिफ्ट हो रहे होंगे तो करंट तो इस तरफ होगा, ठीक है। तो आप यहाँ पे ये वाला एरिया ले अगर, तो इसको करंट क्रॉस कर रहा आई, है ना, तो इस एरिया के थ्रू आप बोलोगे current density कितना है, आई डिवाइडेड बाई ये वाला एरिया। लेकिन सेम करंट तो इस एरिया को भी क्रॉस कर रहा है ना, क्यों? क्योंकि जितना चार्ज इसको क्रॉस कर रहा है दस मिनट में उतना चार्ज इसको भी क्रॉस करेगा, क्योंकि इलेक्ट्रॉन तो ड्रिफ्ट कांस्टेंट वेलोसिटी होते हैं ना। इलेक्ट्रॉन याद रखना, एक बार आप drift velocity कॉन्सेप्ट पढ़ लियो तो इलेक्ट्रॉन का कोलिजन को आप इग्नोर करो, मान सकते हो इलेक्ट्रॉन drift velocity से जा रहा है, इसी तो drift velocity पढ़े, रैंडम मोशन वाला पार्ट जो है उसको हटाने के लिए, ये नहीं कि रैंडम मोशन कर नहीं रहा इलेक्ट्रॉन कर रहा है अभी भी, लेकिन आप सिर्फ अब सिंपलर मॉडल मान लो कि इलेक्ट्रॉन खाली ड्रिफ्ट कर रहा है, क्योंकि इफेक्ट वही क्रिएट होने वाला है, ठीक है। इलेक्ट्रॉन का जो रैंडम मोशन है उससे तो करंट में कोई कंट्रीब्यूशन नहीं है, सिर्फ ड्रिफ्ट वाले कारण ही करंट में कंट्रीब्यूशन है, ठीक है, ओके। तो इसको भी उतना ही चार्ज क्रॉस कर रहा है, लेकिन इसका एरिया क्या है, इसका एरिया करंट के फ्लो के परपेंडिकुलर नहीं है, है ना। तो आप क्या करोगे, जैसे ये वाला एरिया ए है तो इसका एरिया ये परपेंडिकुलर एरिया के साथ थीटा एंगल बना रहा है, ठीक है। तो ये वाला एरिया परपेंडिकुलर एरिया थीटा एंगल बना रहा है, तो ये अगर इसका एरिया ए है, ठीक है, तो इसका एरिया हो जाएगा ए कॉस थीटा, है ना, ठीक है। ये बेसिकली मैं ये बोलना चाहता हूँ, अगर नहीं समझ में आ रहा तो सपोज ये एक एरिया है, ठीक है, और इसका कंपोनेंट निकालना है आपको इस लाइन में या इस प्लेन में, है ना। तो ये एंगल थीटा बना रहा है, तो इसका जो यहाँ परछाई आने वाला है उसका एरिया कितना होगा, ठीक है। तो अगर ये वाला एरिया, ऊपर वाला एरिया ए है, तो जो नीचे वाला एरिया दिख रहा है आपको ये ए कॉस थीटा होगा, ठीक है। अगर ऊपर वाला ए है, ये थीटा है, तो ये वाला एरिया कितना हो जाएगा, ए कॉस थीटा, है ना। तो current density आप लिखोगे I divided by A cos theta, ठीक है, I divided by perpendicular area, और परपेंडिकुलर यहाँ पे कितना है, ए कॉस थीटा, ठीक है। यहाँ पे जो एरिया होगा एज it is ले लेना, क्योंकि current is already perpendicular to this area. लेकिन यहाँ पे जो ओके, तो यहाँ पे मैं जो बता रहा था उसको यहाँ फिर से बताना चाहूँ तो अगर ये वाला एरिया, मैं पूरा एरिया ड्रॉ नहीं कर रहा हूँ, आप इमेजिन कर लो, ये वाला एरिया करंट ऐसा फ्लो हो रहा है, मान लो करंट इस तरफ फ्लो हो रहा है, तो ये करंट के फ्लो के परपेंडिकुलर नहीं एरिया, तो इसका परपेंडिकुलर पोर्शन ले लेना, ठीक है। तो अगर ये वाला एरिया ए है, ये थीटा है, तो ए परपेंडिकुलर हो जाएगा ए कॉस थीटा, ठीक है। तो current divided by A cos theta कर देना, तो आपका रिजल्ट आ जाएगा current density का, वो मैग्नीट्यूड हो गया, direction in the direction of current, ठीक है। अब current density का फ़ायदा क्या है, तो मान लेते हैं आपके पास कोई रैंडम शेप का यहाँ पे एरिया है, ठीक है, और हर पॉइंट पे आपको current density की वैल्यू पता है। जैसे यहाँ पे कोई छोटा एरिया ले लिया, पॉइंट मतलब बहुत ही छोटा एरिया है, मान लो ये एरिया डी ए है, ठीक है, तो डी ए एरिया में current density आपको पता है। तो अगर कोई छोटा एरिया डी ए है और यहाँ पे current density इस तरफ है, ठीक है, तो अगर current density इस तरफ है तो एरिया को जो करंट क्रॉस कर रहा होगा, एरिया वेक्टर तो इस तरफ है इसका, है ना, तो एरिया वेक्टर इस तरफ है, एरिया वेक्टर वही कॉन्सेप्ट जो वहाँ पे गॉस में पढ़े थे वैसा ही है। तो current density इस तरफ है, एरिया वेक्टर इस तरफ है, तो आप क्या करोगे, जे डॉट ए करोगे तो करंट क्रॉसिंग दिस एरिया आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो वैसे फिर जे डॉट ए का इंटीग्रेशन कर दोगे ओवर दिस इंटायर एरिया, तो आपको करंट थ्रू दिस एरिया मिल जाएगा, है ना। तो करंट थ्रू एनी एरिया निकालने के लिए आपको जे डॉट ए का इंटीग्रेशन करना है, ठीक है। ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, जस्ट बताना था बता दिया, है ना, इसके ऊपर कभी क्वेश्चन नहीं पूछा गया है, ठीक है। तो करंट थ्रू एनी एरिया निकालने के लिए आप उस एरिया के ऊपर जे डॉट ए का, जे डॉट डी ए का इंटीग्रेशन कर देना है। तो स्मॉल एरिया के थ्रू करंट निकालने के लिए जे डॉट डी ए करो और टोटल करंट निकालने के लिए ऐसा, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है, अब ऑल्दो देखो यहाँ पे करंट का डायरेक्शन, इस current density इस तरफ है तो चार्ज तो इस तरफ क्रॉस कर रहे हैं, है ना। लेकिन आप निकालना चाहते हो इफेक्टिवली इस एरिया के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में कितना चार्ज क्रॉस कर रहा है, ठीक है। तो current density पे एक सिंपल क्वेश्चन कर लेते हैं। तो मान लो यहाँ पे एक वायर है, कंडक्टिंग वायर, और इसका एक क्रॉस सेक्शन दिखाया गया, वो करंट इस डायरेक्शन में फ्लो हो रहा है आई, ठीक है। और आई का वैल्यू मान लो पाँच एम्पियर है, और ये जो एरिया है इसका वैल्यू आपको दिया हुआ है टू मिलीमीटर स्क्वायर, ठीक है। तो अगर current density यहाँ पे लिखना चाहो आप तो current density का मैग्नीट्यूड तो हो जाएगा आई बाय ए, यानी फाइव बाय टू, ठीक है। और मिलीमीटर स्क्वायर मतलब टेन की पावर, मिलीमीटर कितना होता है, टेन की पावर माइनस सिक्स हो जाएगा मिलीमीटर स्क्वायर के लिए, है ना। ओके, तो करंट तो एम्पियर में रहेगा और ये मिलीमीटर स्क्वायर था तो एम्पियर पर मीटर स्क्वायर हो गया ये, एम्पियर पर मीटर स्क्वायर, क्योंकि मैंने मिलीमीटर को स्क्वायर को मीटर स्क्वायर में कन्वर्ट किया है ना। तो ये current density का मैग्नीट्यूड है, direction in the direction of current, तो करंट इस तरफ है, अलॉन्ग एक्स एक्सिस है तो जे भी अलॉन्ग एक्स एक्सिस हो जाएगा, ठीक है। तो अगर आपको उसके साथ लिखना है तो अलॉन्ग पॉजिटिव एक्स, ठीक है। बस इतना ही जानना है current density के बारे में, इससे ज़्यादा जानने की ज़रूरत नहीं है। तो ऑलरेडी लेक्चर बड़ा हो गया है, तो नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग current density का वैल्यू निकालेंगे और करंट की वैल्यू निकालेंगे इन ए कंडक्टर।
आप कुछ भूल रहे हो।
ईमानदारी से बताना, करना है नहीं करना?
करना है, करना है।
ये तो करो ना भाई, क्यों नहीं कर रहे?